आज की हमारी जो वीडियो है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग रहने वाली है, क्योंकि आज मैं कपड़े की वीडियो नहीं बना रही हूँ, मैं आज बना रही हूँ मेरी पुरानी सैंडलों की। तो कई बार क्या होता है ना कि कई चीज़ें पुरानी हो जाती है लेकिन उनसे मन नहीं भरता। वैसे ही मेरी ये sandal है, ये मुझे काफ़ी पसंद है, बट मैं इसे आने जाने में नहीं पहन सकती क्योंकि ये घिस चुकी थी। मतलब ऊपर से जो इनका थ्रेड था आ, वो हट चुका था। तो मैंने सोचा इसका कुछ DIY करते हैं। तो सबसे पहले मैं मार्केट से लेके आई इसके लिए आधे मीटर मिरर वर्क में लेस, और लेस भी काफ़ी मिलती हुई मुझे मिल चुकी थी इसमें। और इस इस टाइप में लेस आपको बहुत कलर में, सिंगल कलर में, मल्टी कलर में आराम से मिल जाती हैं। तो मैं फिर एक मैच मल्टी कलर के लेके आई, लेकिन मेरी जो मल्टी कलर है वो काफ़ी लाइट कलर में है ताकि इसमें और ना लगे। उसके बाद मैं इसमें फैब्रिक ग्लू का यूज़ कर रही हूँ, और फैब्रिक ग्लू मैंने यहाँ पे भर भर के लगाया है। मैंने इसकी बिल्कुल कंजूसी नहीं करी क्योंकि यही इसे एक चिपकाने का यही काम करा। अगर मैं इसमें कंजूसी करूँगी तो ये जो मैं लेस लगा रही हूँ वो निकल के बाहर आ जाएगी, तो इसलिए मैं इसमें अच्छे से ग्लू लगा रही हूँ। बाद में मैंने इसमें थ्रेड का काम भी करा है क्योंकि जो मेरा वर्क है, पहले जो चप्पल में वर्क था, जो डिज़ाइन थी, उसमें सुई धागा आराम से जा रहा था। इस वजह से अगर आपका थ्रेड नहीं आर पार जा सकता, निडल नहीं जा सकती, तो आप इस पर आराम से फैब्रिक ग्लू थोड़ा और लगाइए और इसे थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने रख दीजिए, क्योंकि अगर आप ये सोचो कि आप साथ ही साथ इसे पहन के करोगे तो ये निकल जाएगा। मैंने यहाँ पे जो बची हुई लेस में से उसकी कटिंग करके इसके जो अंगूठे वाली साइड थी उसके लिए एक लेस तैयार करी। मैंने दोनों चप्पलों के लिए सेम पैटर्न ही आ, करा है, जैसे मैचिंग की लेस नहीं हो रही थी, मैंने दूसरे वाले पार्ट से इसे मिलती हुई लेस निकाली। कलर दोनों का चेंज हो रहा था अंगूठे पे, लेकिन हाँ डिज़ाइन दोनों मैंने सेम ली, बीच में मिरर वर्क लिया है और उसे भी सेम इसी तरीके से मैंने पेस्ट कर दिया। इसके बाद मैं इसमें निडल का यूज़ कर रही हूँ। इसमें आराम से निडल जा रही थी। कई बार ऐसा हो रहा था कि नहीं भी जा रही थी क्योंकि जो इसका वर्क था कहीं पे मोटा कहीं पे पतला था, तो जिसकी वजह से कई बार जा रही थी और कई बार काफ़ी प्रॉब्लम हो रही थी। बट हाँ, फिर भी ये बहुत आराम से हो गई थी। और अगर ये ऐसे भी नहीं होती तो ये मैंने जो फैब्रिक ग्लू लगाया उससे भी आराम से चल जाती। बट मैं चाहती थी कि मैं इसका एकदम मजबूत काम कर दूँ ताकि ये निकल के बाहर ना आए और मैं इसे और काफ़ी टाइम तक पहन सकूँ। तो निडल करने के लगाने के बाद मैंने एक एक जगह निडल से इसे सुई धागे से इसे पूरी तरीके से करा है दोनों साइड से। और साइड से तो मैंने और ज़्यादा करा है ताकि ये निकले ना, क्योंकि साइड से ही निकलने का इसका सबसे ज़्यादा डर था। और ये चप्पल मैंने दोबारा ऐसे sandal मैंने दोबारा इस तरह की बना ली है कि कोई कह नहीं सकता कि ये पुरानी है। इसका फाइनल रिज़ल्ट आप video के एंड में देखना और कमेंट करके बताना कि आपको कैसी लगी। और ऐसे कुछ न्यू कपड़ों से अलग हट के कुछ चीज़ें आप देखना चाहते हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करें, मैं वो चीज़ें लेके आऊँगी।
और ये देखिए, अब बिल्कुल नई लग रही है ये। और इसकी जो शाइन है, जो ये मिरर वर्क है का जो मैंने यूज़ करा है ना, ये सबसे बेस्ट डिसीज़न था मेरा। तो आप कमेंट करके बताओ कैसी लगी। Thank you so much.